Friends, MCC ने कल एक लिस्ट निकाली हुई है और पीडीएफ के माध्यम से, जिसमें उन्होंने Round 1 और Round 2 ऑल इंडिया कोटा में दोनों राउंड में जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, जो ज्वाइन कैंडिडेट्स हैं, उनकी लिस्ट निकाली हुई है। ये लिस्ट क्या क्या सिग्निफाई कर रही है ये मैं आपको बताऊंगा। इस लिस्ट के बेस पे क्या आप कोई डेटा निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि 20 to 25% सीटें अभी भी वैकेंट रह सकती हैं, तो ये सीट से आप वैकेंट सीट निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे आप ये आइडिया लगा सकते हैं मोटा मोटा। उससे पहले फर्स्ट टाइम चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, कल आपने देखा होगा कि एमसीसी ने एक लिस्ट निकाली हुई है Round 1 Round 2 में सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की। Round 1 Round 2 में जो ज्वाइन कैंडिडेट्स हैं उनकी सीटें फिक्स हैं। अब जितने भी कैंडिडेट्स की लिस्ट निकाली है उनमें से कोई भी एक बच्चा ऐसा नहीं है जो कि मॉपअप में जाएगा। कोई भी मॉपअप में उसमें जा ही नहीं सकता है, असंभव। तो जितनी भी सीटें यहाँ पे मिल गई हैं, जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे दिख रहे हैं आपको पीडीएफ में, इनमें से कोई भी एलिजिबल नहीं होगा मॉपअप और स्ट्रे के लिए। ठीक है, मतलब इतने कैंडिडेट्स आप छांट लीजिए। ठीक, अब मैं बताता हूँ Round 2 के अलॉटमेंट में अगर आपको थोड़ा सा आइडिया लेना है, मैंने तो आइडिया ले लिया है कि कितनी सीटें आ सकती हैं। बहुत सारे एम्स में वैकेंट हो रही हैं, जो नीचे वाले एम्स है 4-5 एम्स में, उसमें काफ़ी सीटें वैकेंट हो रही हैं। ऊपर वाले एम्स में भी बहुत सारी सीटें वैकेंट हो रही हैं। साउथ के कई सारे कॉलेजेस में रिपोर्टिंग हुई है, कई सारे कॉलेजेस में काफ़ी रिपोर्टिंग हो गई है, मीन्स फुल के आकार पे हैं। और कई सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिसमें बहुत ज़्यादा वैकेंसी अभी क्रिएट हो रही है। तो ओवरऑल अच्छी खासी वैकेंसीज आ सकती हैं। अगर आप चाहें तो आइडिया लगा सकते हैं Round 2 की सीटों को जो अलॉटमेंट है उसमें not reported सीटें जो हैं और जो Round 2 में सीटें ऑलरेडी कैंडिडेट्स ने ली हैं वो छोड़ी हैं, उसका आइडिया आप पीडीएफ से और उसके डेटा को लेके मैच करके आप लगा सकते हैं। आपको आइडिया मिल जाएगा कि कहाँ पे कितनी सीटें बच्चे छोड़ रहे हैं मॉपअप के लिए। आपको पूरा आइडिया लग जाएगा, उसमें कोई डाउट की बात नहीं है। तो अच्छी खासी सीटें आ रही हैं, मैंने पहले भी कहा था। अब ये पूरा डेटा अगर आप खंगालना चाहें, पूरा कैलकुलेशन करना चाहें कितनी सीटें आ रही कितनी सीटें, वो बहुत बड़ा काम है। मैंने एक सॉफ्टवेयर से इसको कंपेयर कर दिया था तो मुझे काफ़ी सीटें दिखी जो कि क्या कहते हैं कि अभी भी आपके मॉपअप में आएंगी आएंगी। तो मतलब कहने का ये है कि Round 1 Round 2 में जो अलॉटेड कैंडिडेट्स हैं ये अब मॉपअप का पार्ट नहीं होंगे। अब जो भी सीटें होंगी वो या तो नए बच्चों के लिए होंगी या तो फिर जो मॉपअप में जाना चाह रहे हैं उनके लिए होगी। तो ये केवल उन्हीं बच्चों के लिए है। इसमें से मैक्सिमम बच्चे क्या कहते हैं कि स्टेट में भी मैक्सिमम बच्चों को सीटें मिल चुकी होंगी। तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे मैंने कहा कि मॉपअप में और स्ट्रे में कट ऑफ काफ़ी डाउन जाएगा। मैंने पहले भी बोला था और अभी भी बोल रहा हूँ मैं आपको कि इससे आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलेगा। जहाँ तक कुछ कैंडिडेट्स हैं अच्छे एम्स की कोशिश कर रहे हैं कि अच्छा एम्स हमें मिल जाए, वो Round 2 की फॉरफिट करके अच्छे एम्स की कोशिश कर रहे हैं कि उनको मॉपअप में मिल जाए, उनकी भी पॉसिबिलिटीज़ है। बस डिपेंड ये करता है कि जैसे एक बच्चा है एम्स गोरखपुर के लिए, अगर वो मॉपअप में जा रहा है तो एम्स गोरखपुर में कितने बच्चे ऑलरेडी चॉइस फिलिंग करने वाले हैं, मॉपअप में जाने वाले हैं, ये भी मैटर करेगा। वो चाहें आप तो डेटा उठा के देख सकते हैं, हालांकि उस डेटा से ज़्यादा क्लियर नहीं होगा क्योंकि कुछ बच्चे ये हैं कि जो स्टेट में भी सीटें Round 2 में ले लेंगे। मतलब अभी ऑल इंडिया कोटा Round 2 में ये सेलेक्टेड जो कैंडिडेट्स हैं ये स्टेट का पार्ट नहीं होंगे। अब जो भी बच्चे बचे हुए हैं वो स्टेट का पार्ट होंगे। मीन्स जैसा कि मैंने पहले भी आपसे बोला था कि स्टेट कोटा Round 2 का कट ऑफ डिक्रीज होगा, क्योंकि यहाँ पे जितने कैंडिडेट्स अलॉटेड हैं ये अब स्टेट कोटा Round 2 का पार्ट नहीं हो पाएंगे। तो स्टेट कोटा Round 2 में जो भी बच्चे यहाँ पे सीटें लेंगे वो कम स्कोर वाले लेंगे। तो मॉपअप से पहले स्टेट कोटा Round 2 का रिजल्ट आ जाएगा और स्टेट कोटा Round 2 में काफ़ी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होगा, तो मॉपअप में फिर जो लो स्कोर वाले बच्चे हैं उनके चांसेस बनेंगे। तो इसीलिए मैं पहले भी कह रहा था आपसे, अभी भी कह रहा हूँ कि अभी भी होपलेस होने की ज़रूरत नहीं है। एक थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि परेशान हो जाते हैं। परेशान होने से बात नहीं, बस ऑप्शंस आपके सारे ओपन होने चाहिए कि अगर लेना है तो फिर कहीं पर भी सीटें आपको मिलें, आपको लेनी होगी, अगर 100% चाहते हैं तो, लो स्कोर है तो। तो कोशिश ये करिए कि आगे तक, अब मैं बार बार कट ऑफ के बारे में मैं नहीं बता सकता हूँ कि ये Round 1 Round 2 आ गया तो इसके बाद क्या कट ऑफ हो जाएगा, कैसे होगा, ये फर्जी बातें मैं बार बार नहीं करता हूँ। इसके लिए बहुत सारे फेक चैनल्स हैं जो हमेशा बताते रहते हैं कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, वो मेरी आदत नहीं है। एक बार बोल दिया बोल दिया, वो फिर एक जो मैंने बोल दिया वो पत्थर की लकीर हो गई, फिर उसके बाद मैं उसको चेंजेस नहीं करता हूँ, चाहे वो गलत हो या सही हो, हालांकि वो सही की तरफ ही जाता है। तो ये कुछ ऐसा हो सकता है। तो आप ऐसे जो बच्चे हैं मॉपअप पे जा रहे हैं या फिर स्टे तक वेट कर रहे हैं, बिल्कुल बेधड़क जाइए, क्योंकि सीटें आ रही हैं। बहुत सारे नमूने यूट्यूब पे थे जिन्होंने बताया था कि सीटें बहुत कम हो जाएंगी, लेकिन जैसे यहाँ पे अभी दिख रहा है कि सीटें आने वाली हैं, ठीक ठाक सीटें आ सकती हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन है आप लोग के लिए, और आप ऐसे बहुत सारे बच्चे डाउटफुल हैं, तो कोशिश करिए कि लास्ट राउंड तक आप जाइए अगर आपको सीटें चाहिए तो, लो स्कोर है तो। That's all.